Hello guys, welcome back to my channel drama series. आज मैं फिर से एक नए ड्रामा के साथ आप लोगों के सामने पेश हुई हूँ। अगर आपको Forced Marriage लव स्टोरी पसंद है तो आपको ये ड्रामा बहुत ही अच्छा लगेगा। तो इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको इस ड्रामा के बारे में कुछ बता देती हूँ। इस ड्रामा की स्टोरी एक स्कूल में पढ़ने वाली 17-18 साल की लड़की की होती है, जिसकी ज़बरदस्ती शादी एक करोड़पति से करवा दी जाती है, जो उससे 10 साल बड़ा होता है। क्योंकि उस बच्ची की जो सौतेली माँ होती है वो पैसों की बहुत बड़ी लालची होती है, जिस वजह से वो अपनी सौतेली बेटी का सौदा कर देती है सिर्फ पैसों के लिए। और इस कहानी में एक और ट्विस्ट होता है, जिससे उस छोटी बच्ची की शादी होती है वो आदमी उसके पापा का कातिल भी होता है। वेल, जब उस छोटी सी बच्ची की शादी उससे 10 साल उम्र वाले आदमी से होगी तो उन दोनों के बीच कैसा रिश्ता होगा, उन दोनों के बीच प्यार होगी, नफरत होगी या टकरार, वो तो आपको मेरी इस वीडियो में पता चलेगा। तो फिर चलिए इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन को स्टार्ट करते हैं। तो कहानी शुरू होती है हमारी हीरोइन लाडा से। लाडा स्कूल में प्रोग्राम कर रही होती है और वो उस प्रोग्राम के लिए बहुत ही एक्साइटेड होती है। तो लाडा अपने पापा का इंतजार कर रही होती है, क्योंकि उसके पापा ने उसे प्रॉमिस किया होता है कि आज वो उसके स्कूल में आकर उसका प्रोग्राम देखेंगे, पर उसके पापा आए ही नहीं होते हैं, जिस वजह से लाडा परेशान हो जाती है और अपने पापा को कॉल करती है। लेकिन तभी गलती से उसका फोन टूट जाता है, जिस वजह से वो अपने पापा को कॉल नहीं कर पाती। दूसरी तरफ हमारे हीरो तैन की एंट्री होती है। तैन एक शादीशुदा आदमी होता है, लेकिन उसकी वाइफ कुछ साल पहले ही मर गई होती है। पर तैन की एक प्यारी बेटी भी होती है, जिसे तैन अपने दिलो जान से ज्यादा प्यार करता है। और तैन अपनी बेटी की स्कूल जा रहा होता है उसका प्रोग्राम देखने के लिए, क्योंकि उसने अपनी बेटी को प्रॉमिस किया होता है कि तभी एक्सीडेंटली उसके कार से लाडा के पापा का एक्सीडेंट हो जाता है, क्योंकि उसके पापा फोन पर बात कर रहे होते हैं और उनका रोड पर ध्यान नहीं होता, जिस वजह से उनका एक्सीडेंट हो जाता है। तो तेन लाडा के पापा को इस हालत में देखकर पूरी तरह परेशान हो जाता है और वो एम्बुलेंस को कॉल करने को कहता है। इधर लाडा के पापा की हालत बहुत ही खराब होती है, तो लाडा के पापा तैन को कहते हैं, अगर मुझे कुछ हो गया तो प्लीज मेरी बेटी लाडा का ख्याल रखना, मैं अपनी बेटी की जिम्मेदारी तुम्हें सौंप कर जा रहा हूँ। और लाडा के पापा ये कहकर बेहोश हो जाते हैं। आगे तेन लाडा के पापा को हॉस्पिटल लेकर जाता है। इधर लाडा की सौतेली माँ सोई और उसकी सौतेली बहन सोनू आती है। तो सोई नर्स से पूछती है, मेरे पति की हालत कैसी है, वो अब ठीक है ना? पर नर्स उसे कुछ भी नहीं बताती और बिना कुछ कहे वहाँ से चली जाती है। तो सोई को बहुत ही गुस्सा आता है और वो कहती है, वैसे ही हमारी हालत बहुत ही खराब है, ऊपर से ये एक्सीडेंट हो गया, अब ये सारा खर्चा कौन उठाएगा, वो एक्सीडेंट करने वाला तो भाग गया, सारे खर्चे हमारे ऊपर छोड़कर। तो सोनू कहती है, मॉम ऐसा मत कहो, अंकल ने ये सब कुछ जानबूझकर तो नहीं किया होगा ना। वह सोनू जितनी अच्छी लड़की काइंड हार्टेड होती है, उसकी माँ उतनी ही कमीनी और एक नंबर की लालची औरत होती है। और सोई तैन को बुरा भला कहने लगती है कि तभी उधर से तैन आता है और उन लोगों को बताता है कि उसी की गाड़ी से लाडा के पापा का एक्सीडेंट हो गया है। तो सोई ये बात सुनकर तैन को खूब खरी खोटी सुनाती है और कहती है, तुम्हारी इस गलती की वजह से हमें क्या कुछ नहीं भुगतना पड़ सकता है, अगर उन्हें कुछ हो गया तो हमारी जिम्मेदारी कौन लेगा। तो तैन कहता है, मैं आप लोगों की जिम्मेदारी लूंगा, मैं आप लोगों को पूरा हर्जाना दूंगा। तो सोई कहती है, मैं तुम जैसे आदमी पर कैसे भरोसा कर लूं, तुम आज हमारी हेल्प करने की बात कर रहे हो पर कल तुम मुकर गए तो मैं क्या करूँगी? तो तैन कहता है, मैं ऐसा आदमी नहीं हूँ, मैं अपने वादे पूरे करता हूँ, आप मुझ पर भरोसा कीजिए। और तैन उसे अपना बिजनेस कार्ड देता है। तो सोई जैसे ही तैन का बिजनेस कार्ड देखती है और उसे पता चलता है कि तैन एक होटल का मालिक है और वो बहुत ही अमीर है, तो सोई के बात करने का तरीका ही बदल जाता है और वो तैन से बड़े प्यार से बात करने लगती है और अपनी बेरुखी के लिए उससे माफी भी मांगती है। तो तैन कहता है, इसमें मेरी ही गलती है, प्लीज मुझे माफ कर दीजिए। इधर लाडा को जब अपने पापा के एक्सीडेंट के बारे में पता चलता है तो बेचारी दौड़ती भागती हुई हॉस्पिटल पहुंचती है, जहां पर उसकी मुलाकात तैन से हो जाती है। तो लाडा तैन से पूछती है इमरजेंसी रूम कहाँ पर है, तो तैन उसे इमरजेंसी रूम का डायरेक्शन बता देता है। आगे लाडा अपनी फैमिली से मिलती है और अपने पापा को लेकर बहुत ही परेशान रहती है कि तभी उधर से डॉक्टर आते हैं और उन लोगों को बताते हैं कि लाडा के पापा अब इस दुनिया में नहीं रहे। तो लाडा जैसे ये सुनती है वो तो पूरी तरह सदमे में चली जाती है और सदमे के मारे वो बेहोश हो जाती है। आगे जब लाडा को होश आता है तो उसे इस बात पर बिलीव नहीं होता कि उसके पापा उसे हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर चले गए हैं। पर उसकी बहन उसे संभालती है और कहती है, लाडा प्लीज अपने आप को संभालो। आगे लाडा अपने पापा के पास जाती है और अपने पापा को देखकर खूब रोती है। आगे लाडा अपनी फैमिली से पूछती है कि उसके पापा की इस हालत का जिम्मेदार कौन है, कि तभी लाडा को तैन के बारे में पता चलता है कि तैन की गाड़ी से ही उसके पापा की मौत हुई है। तो लाडा अपना सारा गुस्सा तैन पर निकालती है और कहती है, तुम्हारी वजह से आज मेरे पापा इस दुनिया में नहीं रहे, तुम एक मर्डरर हो, मैं तुम्हें कभी भी माफ नहीं करूंगी। तो सोई लाडा को बताती है कि इसमें तैन की कोई गलती नहीं है, बल्कि उसके पापा की ही गलती थी। उसके पापा ही रोड पर बात करते हुए जा रहे थे और उन्होंने ट्रैफिक रूल भी तोड़ा, जिस वजह से उनका एक्सीडेंट हो गया। इसमें तैन की कोई गलती नहीं थी। तो लाडा किसी की भी बात नहीं सुनती और वो तैन को ही कसूरवार ठहराती है और वो उससे खूब नफरत करती है। आगे सोई अपने हरकतों से बाज नहीं आती और वो तैन से हट जाने के नाम पर लाखों रुपए ऐंठती है और तैन भी सोई की बातों में आकर उसे लाखों रुपए का चेक काट के दे देता है और सोई उस पैसे को पाकर बहुत ही खुश होती है। आगे लाडा घर जाकर अपने पापा को याद करके खूब रोती है। दूसरी तरफ तैन की हालत भी अच्छी नहीं होती और उसे लाडा के लिए बहुत बुरा लगता है। आगे तैन घर आता है तो उसकी बेटी उससे नाराज रहती है क्योंकि उसने अपनी बेटी को प्रॉमिस किया था कि आज वो उसके स्कूल आएगा, पर वो नहीं आया, जिस वजह से उसकी बेटी उससे बात नहीं करती और गुस्सा होकर वहां से चली जाती है। तो मौन कहती है उसे थोड़ा टाइम दो, वो ठीक हो जाएगी। तो तैन कहता है थैंक यू सो मच, तुम मेरी कितनी हेल्प करती हो, तुम वान की दोस्त हो और वान के जाने के बाद तुमने मेरी बेटी का ख्याल अपनी बेटी की तरह रखा, इसलिए प्लीज मुझे माफ कर दो, मेरी बेटी की वजह से तुम्हें बहुत कुछ झेलना पड़ता है ना। तो मौन कहती है तुम कैसी बात कर रहे हो, वान मेरी बेस्ट फ्रेंड थी और के भी मेरी बेटी समान है, मुझे उसके साथ टाइम स्पेंड करना बहुत ही अच्छा लगता है। अगर तुम्हें कभी भी मेरी जरूरत हो तो तुम मुझे बेहिचक बुला लेना, ठीक है। एक्चुअली मौन का ये सब करने का एक मोटिव होता है। एक्चुअली मौन तैन को बहुत ही पसंद करती है, इसलिए वो उसकी बेटी का जरिया बनाकर उसके दिल में जगह बनाने की कोशिश करती है और उसकी बेटी को गलत गलत बात सिखाती है ताकि वो उसके घर में रोज आए और तैन के करीब जा सके। पर तैन मौन को भाव ही नहीं देता, बस वो उसे अपनी पत्नी का बेस्ट फ्रेंड समझता है और उसे एक दोस्त के नाते ट्रीट करता है।
अगले दिन सोई अपनी बेटियों के साथ अपने पति का अंतिम संस्कार मनाने के लिए जा रही होती है कि तभी रास्ते में एक चोर उसका पर्स लेकर भागने लगता है, लेकिन सही टाइम पर वहाँ पर ताई आ जाता है और उस चोर को पकड़कर उन लोगों का पर्स उन्हें वापस करवाता है। एक्चुअली ताई एक पुलिस ऑफिसर होता है और सोनू को ताई पहली नज़र में ही पसंद आ गया होता है। वेल, ताई का तो मुझे नहीं पता कि वो सोनू को पसंद करता है या नहीं, पर सोनू को पहली नज़र में ही ताई पसंद आ जाता है। आगे वो लोग अंतिम संस्कार की प्रक्रिया कर रहे होते हैं कि तभी वहाँ पर तैन भी आता है लाडा के पापा को श्रद्धांजलि देने के लिए। तो लाडा जैसे ही तैन को देखती है, उसे देखते ही उसका गुस्सा सातवें आसमान पर पहुँच जाता है और वो तैन को चुभी चुभी बातें कहने लगती है। तो सोनू लाडा को समझाती है कि इसमें तैन की कोई गलती नहीं है, वो तो यहाँ पर बस श्रद्धांजलि देने आए हैं, प्लीज इनसे इस तरह बात मत करो। तो लाडा कोई जवाब नहीं देती और मुंह फुलाकर वहाँ से चली जाती है। इधर सोई इस माहौल में भी अपनी बेटी का टाका तैन के साथ भिड़ाने की कोशिश करती है, क्योंकि तैन बहुत ही अमीर होता है और सोई जहाँ पर पैसा देखती है वो वहाँ पर अपनी नाक घुसेड़ने लगती है और अपनी बेटी को तैन के साथ सेट करने की कोशिश करती है। इधर लाडा तैन को परेशान करने का एक मौका भी नहीं छोड़ती। तो तैन कहता है, अगर तुम्हें ये सारी बचकानी हरकत करके सुकून मिलता है तो तुम करो, मैं कुछ भी नहीं करूँगा। तो लाडा कहती है, तुमने मेरे पापा को मारा है, चाहे लोग कुछ भी कहे, तुमने मेरे पापा को मारा है और तुमने ही मेरी सारी खुशियों को नज़र लगाई है, मैं तुम्हें कभी भी माफ़ नहीं करूँगी। तो तैन कहता है, मैंने पहले भी कहा था ये बस एक एक्सीडेंट है, अगर तुम्हें मुझे परेशान करके सुकून मिलता है तो तुम जो चाहे मेरे साथ कर सकती हो, मैं उफ तक नहीं कहूँगा। और तैन ये कहकर वॉशरूम चला जाता है कि तभी तैन की नज़र सिया और सोई पर पड़ती है। सिया सोई को धमकी दे रहा होता है कि अगर तुमने मेरे पैसे वापस नहीं किए तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। तो सोई कहती है, तुम इतने दिन रुक ही चुके हो, बस थोड़े दिन और रुक जाओ, तुम्हें पता है ना अभी हमारी हालत ठीक नहीं है और मैं इस हालात में किसी से कोई बात भी नहीं कर सकती, प्लीज़ सिया थोड़ा टाइम मुझे दे दो। तो सिया कहता है, मैं तुम्हें इतने दिन से टाइम ही तो दे रहा हूँ और वैसे भी मैंने तुम्हारे सामने एक शर्त भी रखी थी कि अगर तुम मेरा पैसा नहीं चुका सकती तो मुझे लाडा दे दो, अगर तुम मुझे लाडा दे दोगी तो मैं तुम्हारे सारे पैसे माफ़ कर दूंगा। तो सोई कहती है, अभी लाडा के पापा की मौत हुई है, मैं लाडा से इस बारे में बात नहीं कर सकती, मैं बहुत जल्द लाडा से इस बारे में बात करूंगी, बस मुझे थोड़ा सा टाइम दे दो सिया। तो सिया कहता है, ठीक है मैं तुम्हें थोड़ा सा टाइम दे रहा हूँ, लेकिन ज़्यादा नहीं दूंगा। इधर तैन उन दोनों की सारी बातें सुन लेता है तो उसे बहुत ही अजीब लगता है कि आखिरकार ये सब क्या चल रहा है। आगे तैन शोक सभा को अटेंड करके घर वापस जा रहा होता है तो रास्ते में उसका टायर पंचर हो जाता है। तो तैन समझ जाता है कि ये सारा कारनामा लाडा का है और लाडा अपनी बचकानी हरकतों से उससे बदला लेना चाहती है। तो तैन को लाडा के इस कारनामे से भी बुरा नहीं लगता और वो खुशी खुशी इसे भी एक्सेप्ट कर लेता है। अगले दिन तैन अपनी बेटी से बात करने की कोशिश करता है पर उसकी बेटी उसे इग्नोर करके अपने चाचा ताई से बात करती है और काबी सिर्फ अपने चाचा की ही बात मानती है और अपने पापा से बात भी नहीं करती। तो तैन को बहुत ही बुरा लगता है। तो ताई कहता है, वो अभी बच्ची है, बस उसे थोड़ा सा टाइम दो, वो ठीक हो जाएगी। तो तैन कहता है, जब से वान की मौत हुई है कावी पूरी तरह बदल गई है, वो पहले बहुत ही अच्छी बच्ची हुआ करती थी, सबकी बात मानती थी और वो अपने पापा से बहुत प्यार करती थी, लेकिन अब वो अपने पापा से प्यार नहीं करती, वो बस अपने पापा से नफरत करती है। वो हमेशा अपने पापा से उखड़ी उखड़ी रहती है और हमेशा जिद करती रहती है। तो ताई कहता है, भाई टेंशन मत लो, वो बच्ची है, वो ठीक हो जाएगी। आगे ताई तेन से पूछता है, भाई आप बहुत ही परेशान लग रहे हो, आखिरकार क्या बात है? तो तेन ताई को पूरी बात बता देता है। तो ताई कहता है, भाई मुझे पता है लाडा के साथ बहुत बुरा हुआ है और उसका ये सब करना स्वाभाविक है, लेकिन उसे समझना होगा ये सब एक्सीडेंट था, तुमने जानबूझकर उसके पापा को नहीं मारा, इसलिए आज तुम मुझे शोक सभा में लेकर जाना, मैं लाडा से बात करूंगा। और तुम्हें पता है ना कि मैं लड़कियों से बात करने में कितना माहिर हूँ कि लड़कियां मेरी बात ही नहीं काट पाती क्योंकि मेरा चार्म उन पर जो चल जाता है। तो तैन कहता है, भाई अब तो तू शादी कर ले, अब तो तुम्हारी उम्र भी बीती जा रही है, कब तक तू लड़कियों के पीछे घूमता फिरेगा। तो ताई कहता है, आपको पता है ना भाई, जिस लड़की को मैं ढूंढ रहा हूँ वैसी लड़की इस दुनिया में बनी ही नहीं है। आगे वो लोग फिर से शोक सभा में जाते हैं। तो सोई और सोनू को जैसे पता चलता है कि ताई तेन का भाई है तो वो लोग ये बात जानकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाते हैं। पर सोई के मन में तो लड्डू फूटने लगते हैं क्योंकि उसके दोनों हाथ में लड्डू होते हैं। तो सोई अपनी बेटी को कहती है, तुम्हें इन दो लड़कों में जो भी पसंद है तुम उसके साथ अपना टाका भिड़ा लो ताकि तुम्हारा फ्यूचर सिक्योर हो जाए। तो सोनू कहती है, मॉम मैंने आपको कितनी बार कहा है मुझे इन सब झमेले में मत फंसाइए, मैं ऐसे वैसे लड़कों से शादी नहीं करूंगी, मैं उसी से शादी करूंगी जिससे मैं प्यार करूंगी। तो सोई कहती है, आज तक तो तुम्हारा कोई बॉयफ्रेंड नहीं बन पाया, आगे तुम्हें कौन सा लड़का मिलेगा। तो सोनू अपनी मॉम की बातों को इग्नोर करके वहां से चली जाती है। आगे ताई लाडा से मिलता है और उसे समझाने की कोशिश करता है कि उसके भाई ने ये सब कुछ जानबूझकर नहीं किया है, इसलिए प्लीज़ वो उसे माफ़ कर दे। और ताई लाडा को बड़े प्यार से समझाता है। तो लाडा ताई के सामने एक्टिंग करने लगती है कि वो समझ गई है और ताई यही बात सोच सोच कर खुश हो रहा होता है कि लाडा उसके चार्म में पूरी तरह फंस गई। और ताई अपने भाई के सामने जाकर तरी मारने लगता है कि मैंने आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर दी है, वो लड़की आपको परेशान नहीं करेगी। पर लाडा अपनी हरकतों से बाज नहीं आती और वो तेन के साथ ताई को भी सबक सिखाती है। तो बेचारा ताई ये सब देखकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है और तेन ताई का मजाक बनाने लगता है। सोनू को जब लाडा की इस हरकत के बारे में पता चलता है तो वो लाडा को समझाती है कि उसे ये सब नहीं करना चाहिए। तो लाडा अपनी बहन के सामने तो कह देती है कि वो आइंदा से ऐसी हरकत नहीं करेगी, पर वो मन ही मन में तेन से बदला लेने का प्लान बना रही होती है। अगले दिन वो लोग फिर से शोक सभा में जाते हैं। तो लाडा जब भी तैन को देखती है उसका गुस्सा सातवें आसमान पर ही पहुंच जाता है। तो तैन लाडा से बात करने की कोशिश करता है पर लाडा उसकी एक बात भी नहीं सुनती। तो तैन कहता है, अगर तुम्हें मुझसे बदला लेना है तो सिर्फ मुझसे बदला लो, इन सब में मेरे भाई को मत घसीटो। तो लाडा कहती है, अगर ऐसी बात है तो ठीक है, आज से मैं सिर्फ आपसे ही बदला लूंगी। और लाडा ये कहकर चली जाती है। आगे शोक सभा खत्म हो जाती है तो तैन उन लोगों को लिफ्ट देता है घर छोड़ने तक का। तो लाडा तैन के साथ जाने के लिए मना कर देती है, लेकिन जब सोनू लाडा को समझाती है तो लाडा मान जाती है, लेकिन अपनी कलाकारी से बाज नहीं आती और पूरी प्लानिंग के साथ वो तैन की गाड़ी में ढेर सारे मेढक छोड़ देती है और अपने घर उतर जाती है। आगे वो दोनों भाई जब घर जा रहे होते हैं तो रास्ते में उन लोगों को मेढक की टर टर की आवाज़ आती है। जब वो लोग बैग खोल कर देखते हैं तो उन दोनों का एक्सीडेंट होते होते बच जाता है। तो ताई को इस बात पर बहुत ही गुस्सा आता है और वो सीधा लाडा के घर जाता है उसकी वाट लगाने के लिए। तो लाडा तेन को कहती है, आपने कहा था कि मैं आपके साथ कुछ भी करूं, आप कुछ भी नहीं कहेंगे, लेकिन आप तो यहाँ पर मेरी आंटी के सामने मेरी ही शिकायत लगाने के लिए आ गए। तो ताई कहता है, मेरा भाई तो यहाँ पर आना भी नहीं चाहता था, लेकिन मैं उसे यहाँ पर जबरदस्ती लेकर आया हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि तुम्हारी इस बचकानी हरकत की वजह से मेरे भाई को कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। तुम्हारे आज इस हरकत की वजह से हम दोनों का एक्सीडेंट होते होते बच गया। क्या तुम कुछ भी करने से पहले जरा सा भी नहीं सोचती? तो सोई इस बात पर लाडा पर बहुत ही गुस्सा करती है और उसे माफ़ी मांगने को कहती है, पर लाडा उन लोगों से माफ़ी नहीं मांगती, उल्टा गुस्सा होकर वहाँ से चली जाती है। आगे तेन लाडा के पास जाता है और उसे बात करने की कोशिश करता है और उसे समझाने की भी कोशिश करता है कि उसने उसके पापा को नहीं मारा, वो बस एक एक्सीडेंट था। पर लाडा उसकी एक बात भी नहीं सुनती और उस पर खूब गुस्सा करती है और कहती है, तुम्हारी वजह से ही मेरे पापा की मौत हुई है और तुम्हारी वजह से आज मेरे पापा मेरे पास नहीं है, मैं तुम्हें कभी भी माफ़ नहीं करूंगी, मैं तुमसे पूरी ज़िंदगी नफरत करूंगी। और लाडा ये कहते कहते बेहोश हो जाती है। तो तेन को लाडा के लिए बहुत बुरा लगता है।